Hello people, welcome back to our channel. आज हम बनाएंगे बैंगन मसाला। आप यहाँ देख सकते हैं कि बैंगन मसाला जो है कितना टेम्पटिंग और टेस्टी लग रहा है और इसके साथ हमें गर्मा गर्म रोटी, चपाती या फिर पूरी मिल जाए तो फिर इसके स्वाद का और क्या कहना। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज की रेसिपी। बैंगन मसाला बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे बैंगन को वॉश करके इसके डंडी को ऐसे ही रखा है और अब हम क्या करेंगे कि बीच से इसे कट लगाएंगे। बैंगन में सिर्फ बीच से कट लगाना है और लास्ट का जो एंड पार्ट है इसका उसको ऐसे ही अटैच रखना है, मतलब पूरी तरह से इसमें कट नहीं लगाना है। लाइक जैसे मैं यहाँ पे लगा रही हूँ वैसे ही लगाना है। तो इस तरीके से जितने भी हमारे पास बैंगन है सब में ऐसे बीच से कट लगाएंगे। इससे क्या होता है कि बैंगन में मसाले जो हैं बहुत अच्छे से जाते हैं, बैंगन अच्छे से पकता है और इसमें कीड़े हैं या नहीं ये भी हम अच्छे से देख पाते हैं। तो हम सारे बैंगन को इस तरीके से बीच से कट लगा लेंगे जैसे मैं यहाँ पे लगा रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने सारे बैंगन के ऐसे बीच से कट लगा लिए हैं। तो अब हम चलते हैं इसके मसाले बनाने के प्रोसेस में। तो इसके लिए हमने एक जार लिया है यहाँ पे और उसमें हम डालेंगे 2 बड़े चम्मच राई यानी सरसों। इसके बाद हम डालेंगे 2 बड़े चम्मच धनिया पाउडर या फिर साबुत धनिया का भी यूज कर सकते हैं आप। यहाँ पे मैं धनिया पाउडर डाल रही हूँ। हमें यहाँ मसाले बनाने में ध्यान रखना है कि जितने क्वांटिटी में हम सरसों लेंगे उतने ही क्वांटिटी में हमें धनिया पाउडर भी लेना है और लहसुन की मात्रा थोड़ा अधिक रखना है यहाँ पे। इसके बाद हम मसाले को ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए मसाला जो है यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। नेक्स्ट हमें क्या करना है कि हमने जो यहाँ पे बैंगन में कट लगाया है उसमें हमें मसाले को ऐसे लगाना है। स्पून की हेल्प से लगा सकते हैं आप या फिर फिंगर के भी हेल्प से लगा सकते हैं। तो इसके बीचों बीच ऐसे हम मसाले लगाएंगे। थोड़े थोड़े मसाले लगाने हैं, ज़्यादा मसाले नहीं लगाने हैं। आप चाहें तो इसके साथ नमक भी लगा सकते हैं, बट नमक लगाने से क्या होता है कि बैंगन जो है वो बहुत जल्दी पक जाते हैं। तो यहाँ पे मैं नमक को स्किप कर रही हूँ, सिर्फ मसाले लगा रही हूँ। तो इस तरीके से सारे बैंगन में हम बीच से ऐसे मसाले लगा लेंगे थोड़े थोड़े करके और एक अलग प्लेट में लगा के इसे रख देंगे। बहुत ज़्यादा मसाले नहीं लगाना है। सारे बैंगन में इस तरीके से ही हम मसाले लगा लेंगे।
तो हमने यहाँ पे सारे बैंगन में ऐसे मसाले लगा लिए हैं, ये देखिए। और जो बचे हुए मसाले हैं इसे हम ग्रेवी के लिए यूज़ करेंगे। तो ये देखिए बैंगन में मसाले लग के रेडी हैं। तो अब हम इसे फ्राई कर लेंगे और बचे हुए मसाले को ही हम ग्रेवी में यूज़ करेंगे, दूसरा कोई मसाला हम इसमें यूज़ नहीं करेंगे। तो इसे हम अलग से रख देते हैं और अब चलते हैं नेक्स्ट हम फ्राई करने के प्रोसेस में। तो फ्राई करने के लिए हमने सिर्फ कढ़ाई में 3 से 4 बड़े चम्मच तेल डाला है, बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है। और इसके बाद तेल अब गर्म हो गया है तो हम सारे बैंगन को एक साथ डालेंगे, जिस जिस बैंगन में अभी हमने मसाले लगा के रखे हुए थे। तो सारे बैंगन को एक साथ ही डाल लेना है, बारी बारी करके ऐसे फ्राई नहीं करना है, जैसे हम पकौड़े वगैरह फ्राई करते हैं ना वैसे फ्राई नहीं करना है। सारे बैंगन को एक साथ ही हम डाल लेंगे और वो फ्राई हो जाते हैं, इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है। तो हमारे पास जितना बैंगन है, यानी हमने जितने बैंगन में मसाले लगाए हैं वो सब एक साथ डाल लेते हैं और इसे लो मीडियम फ्लेम पे हम 1 से 2 मिनट के लिए फ्राई करेंगे। ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो फिर वो ज़्यादा पक जाते हैं। तभी हम इसे थोड़ा ही फ्राई करेंगे। तो सारे बैंगन डालने के बाद हल्का सा हम इसे कुकिंग स्पून की हेल्प से हिला लेंगे ताकि नीचे से ये चिपके नहीं मसाले। तो इस तरीके से हम थोड़ा थोड़ा करके इसे चलाएंगे। तो यहाँ पे बैंगन जो है वो फ्राई हो रहा है। अब हम इसे पलट लेंगे थोड़ी देर में। तो यहाँ पे मैं पलट रही हूँ बैंगन को। तो ये देखिए बैंगन जो है वो धीरे धीरे पक रहा है। ये देखिए बैंगन जो है हमारा वो अब फ्राई हो गया है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए चारों तरफ से बैंगन जो है वो फ्राई हो गया है। हमें इससे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, इसको इतना तक ही फ्राई करना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। तो ये जो है बैंगन वो फ्राई हो गया है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो अभी निकाल रही हूँ मैं बैंगन को।
अगर आप नॉर्मल आलू बैंगन की सब्ज़ी या सिर्फ बैंगन की सब्ज़ी खा खा के बोर हो गए हैं तो इस बैंगन मसाला को ट्राई कीजिए, बहुत अच्छा लगेगा खाने में। बहुत ही टेम्पटिंग लगता है देखने में भी और खाने में बहुत मज़ा आता है। तो आप इसे पराठे, रोटी या चपाती के साथ खा सकते हैं। और ये बनाना बिल्कुल इजी है, इतना भी टाइम भी नहीं जाता है बनाने में। तो ये देखिए, ये जो बैंगन है वो फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं और कढ़ाई में जो तेल बचा है ना उसमें ही हम मसाले को फ्राई कर लेंगे। दूसरे मतलब और ज़्यादा तेल <laughs> डालने की ज़रूरत नहीं है, हम इसमें ही मसाले को फ्राई कर लेंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि ये देखिए बैंगन जो है एकदम फ्राई हो गया है, इससे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। और ये ऐसे भी खाने में बहुत अच्छा लगता है ऊपर से नमक डाल के। अब हम क्या करेंगे कि हम थोड़ा सा इसमें मेथी डालेंगे और थोड़ा सा जीरा डालेंगे तड़के के लिए। और उसके बाद हमने 2 मीडियम साइज़ के प्याज को कट करके रखा था पहले से ही, तो प्याज डाल लेते हैं और इसे फ्राई करेंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है हमें। तो प्याज को हम यहाँ पे फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए प्याज फ्राई हो गया है यहाँ पे। तो अब हमें प्याज यहाँ पे फ्राई हो गया है तो हम मसाले डालेंगे। जो मसाले बचे हुए थे हमारे पास, हम यहाँ पे उसी मसाले का यूज़ कर रहे हैं, दूसरा कोई भी मसाले का यूज़ नहीं करेंगे। और साथ ही साथ हम यहाँ पे टर्मरिक का यूज़ करेंगे क्योंकि हमने मसाले में टर्मरिक ऐड नहीं किया था। तो यहाँ पे हम एक छोटी चम्मच टर्मरिक डाल रहे हैं, साथ में ही हम हरी मिर्च डाल लेते हैं क्योंकि हमने मसाले में हरी मिर्च का या फिर लाल मिर्च, किसी मिर्च का यूज़ नहीं किया था। आप चाहें तो यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे हरी मिर्च का ही यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत अच्छा लगता है सरसों वाले मसाले के साथ। तो ये देखिए मसाले फ्राई हो रहे हैं यहाँ पे, हल्के से मसाले फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम डालेंगे यहाँ पे कटे हुए 2 मीडियम साइज़ के टमाटर और साथ ही साथ हम नमक ऐड कर लेते हैं क्योंकि अब इस स्टेज में ही हमें नमक ऐड करना है। इससे क्या होगा कि टमाटर भी सॉफ्ट हो जाएंगे और मसाले भी अच्छे से पकेंगे। तो हम यहाँ पे नमक ऐड कर लेते हैं। और इसके बाद हम क्या करेंगे कि कटोरी में जो मसाले लगे थे ना, जिस बर्तन में हमने मसाले को रखा था, जिस बाउल में, उसमें थोड़ा सा हम पानी डालेंगे और उसे हम सब्जी में डाल लेंगे ताकि जो बचे हुए मसाले हैं उसका भी अच्छे से यूज़ हो जाए। तो हम अभी डाल लेते हैं थोड़ा सा पानी। एंड पानी डालने के बाद हमें फ्लेम को लो करना है और उसके बाद हमें इसे कवर करके पकाना है जब तक कि ये इसमें से मसालों में से तेल ना निकलने लगे तब तक हम इसे पकाएंगे। यानी मसाले को मीडियम फ्लेम पे हमें लो मीडियम फ्लेम पे 5 से 10 मिनट के लिए पकाना है। तभी हम चेक कर लेते हैं।
देखिए मसाले जो हैं वो पकने लगे हैं, बट अभी हमें थोड़ा और पकाना है इसे, ताकि टमाटर अच्छे से इसमें मिल जाए। अभी टमाटर जो है वो अच्छे से मिले नहीं है, तभी हमें इसे और पकाना है। ये देखिए बहुत अच्छी खुशबू आ रही है मसालों से। अभी हम इसे ढक के और पकाएंगे 2 से 3 मिनट के लिए। तो अभी कवर करके पका लेते हैं हम 2 से 3 मिनट के लिए इसको। अब हम चेक कर लेंगे मसाले को। तो ये देखिए मसाले जो हैं यहाँ पे पक चुके हैं, क्योंकि मसालों में से तेल जो है वो अलग हो चुके हैं और मसाले जो हैं वो पक चुके हैं। तो अब हम इस स्टेज पे डालेंगे बैंगन जो हमने फ्राई करके रखे हुए थे। तो यहाँ पे मैं सारे बैंगन एक साथ डाल लेती हूँ और इसके बाद हम मसाले में इसे मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से। बैंगन को इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो बैंगन फ्राई ऐसे भी खा सकते हैं, मसाले के साथ ऐसे फ्राई करके, और बस इसी तरीके से इसे खा सकते हैं। 1 से 2 मिनट इसे पकाएंगे और खा सकते हैं। बट मैं यहाँ पे थोड़ी सी ग्रेवी बनाना चाह रही हूँ, तो इसमें थोड़ा सा हम पानी ऐड करेंगे। यहाँ पे भी बैंगन रेडी है खाने के लिए। आप इसे रोटी या चपाती के साथ ऐसे भी खा सकते हैं अगर आपको ड्राई खाना है तो। तो ये रेडी है, एकदम परफेक्ट है खाने के लिए। बट यहाँ पे हम थोड़ा सा ग्रेवी ऐड कर लेते हैं। ये देखिए एकदम रेडी हो चुका है बैंगन खाने के लिए। तो अगर आपको ग्रेवी ऐड करना है तो इस स्टेज पे आके हम आधे कप इसमें पानी डालेंगे। ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आधा कप पानी डालना है इसमें। और ये देखिए इसे हम पानी डाल के थोड़ा सा मिला लेंगे और इसके बाद हम कवर करके 1 से 2 मिनट तक सिर्फ पकाएंगे। ये तो ऑलरेडी पक गया है बैंगन अच्छे से, मसाले भी भून चुके हैं, बट हमने अभी जो पानी डाला है ना ग्रेवी के लिए वो अच्छे से इसमें मतलब मिल जाए, इसलिए हम सिर्फ 1 से 2 मिनट तक पकाएंगे। तो अब हम इसे ढक के 1 से 2 मिनट तक पका लेंगे। कवर कर लेते हैं अच्छे से इसे। अब हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे जो है ग्रेवी वाला बैंगन मसाला एकदम रेडी है। ये देखिए बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है। अब इस स्टेज पे आके हम इसमें धनिया पत्ता डाल देंगे एंड that's it. एकदम ये रेडी हो चुका है खाने के लिए। एकदम गर्मा गर्म सर्व कीजिए। तो अब हम इसे थोड़ा सा ऐसे मिला लेंगे और गैस को इस स्टेज पे हम ऑफ़ कर लेते हैं, क्योंकि बैंगन मसाला जो है एकदम रेडी हो गया है। तो हम यहाँ पे गैस ऑफ कर लिए हैं। अब हम इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए कितना अच्छा बना है बैंगन मसाला। तो अब हम सर्व करने के लिए एक सर्विंग प्लेट में निकालते हैं बैंगन को।
तो ये देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है देखने में और बहुत ही मतलब टेस्टी बना है। आप जब बनाएंगे इस रेसिपी को तो आपको एकदम मतलब समझ आएगा कितना टेस्टी बना है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको कौन सी रेसिपी चाहिए। और अगर आपने मेरे रेसिपी को ट्राई किया है तो मुझे कमेंट करके बताइए कि आपकी जो भी मतलब आपने जो रेसिपी ट्राई किया वो कैसा बना था, तो मुझे भी अच्छा लगेगा। तो ये जो बैंगन मसाला है वो रेडी है। Thank you all, bye bye.